Hello students, welcome to this channel. I am your maths teacher. Today हम class ten C B S E N C E R T book chapter quadratic equations exercise four point four question one part one को इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे। So question is find the nature of the roots of the following quadratic equations. If the real roots exist find them. ये आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, हमें इसके पहले नेचर फाइंड करने हैं, ठीक है। नेचर थ्री टाइप्स के होते हैं, मैंने बिफोर आपको वीडियोस में बता रखा है, फिर भी मैं यहाँ पे एक बार अगेन आप लोग को बता देता हूँ। डी यानी कि डिस्क्रिमिनेंट जो है वो अगर ज़ीरो से बड़ा होता है, यानी कि d is greater than zero, then आपके जो रूट्स होंगे वो रियल एंड डिफरेंट होंगे, ठीक है, रियल और डिफरेंट होंगे। सेकंड क्या टाइप है, अगर d आपका इक्वल्स टू ज़ीरो होता है, अगर d equals to zero है जो आपके रूट्स होंगे वो रियल और इक्वल होंगे, ठीक है। And third, if d is less than zero, अगर d आपका ज़ीरो से सॉरी d है वो ज़ीरो से छोटा है तो आपका जो होंगे वो नो रूट्स होंगे, यानी कि नो रियल रूट्स, कोई भी रियल रूट्स नहीं होंगे, नो रियल रूट्स, ठीक है। ये थ्री आपके नेचर्स होते हैं, हमें इन्हीं को फाइंड करना है। अगर ये थर्ड कंडीशन आती है तो उसके हमें रूट्स फाइंड नहीं करने हैं, बट फर्स्ट और सेकंड अगर कंडीशन आती है तो हमें रूट्स भी फाइंड करने हैं। सो रूट्स फाइंड करने के लिए सबसे पहले हम इसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन की general form a x square plus b x plus c equals to zero से कंपेयर करेंगे। सो, यहाँ पे ए इक्वल्स टू आपका देखिए two, b equals to minus three, c equals to कितना है फाइव है। डी यानी कि हमें डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करना है तो d equals to होता है b square minus four a c. यहाँ पे वैल्यू पुट करिए, b b की value minus three, so whole of square minus four, a की वैल्यू है आपके पास टू, सी की वैल्यू है आपके पास फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए माइनस थ्री का स्क्वायर थ्री थ्री ज़ा नाइन हो जाएगा, minus minus plus minus four two ज़ा एट, एट फाइव ज़ा फोर्टी, ठीक है, एट फाइव ज़ा फोर्टी हो जाएगा आपका। Nine minus forty, this is your minus thirty one. Sign हम नेगेटिव ही लेंगे क्योंकि फोर्टी के पास यानी कि बिगर डिजिट जो है उसके पास आपका नेगेटिव का साइन है। तो which is, यहाँ पे देखिए which is D is, अभी देखिए क्या हो गया, d क्या हो गया आपका जीरो से छोटा हो गया है, ठीक है। d क्या है आपका जीरो से छोटा है, ठीक है। d zero से छोटा होगा तो मैंने आपको बताया है d अगर जीरो से छोटा है तो उसका कोई भी रूट नहीं होगा, ओके। d zero से छोटा हो गया, so the given equation has no real roots. ठीक है, अभी हम इसके रूट्स भी फाइंड नहीं करेंगे क्योंकि d इसका छोटा हो गया, it means इसके कोई भी रियल रूट्स नहीं है, तो हमें फाइंड करने की नीड भी नहीं है। I hope आपको exercise four point four question one part one बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा, कोई भी डाउटफुल नहीं है, बहुत ही ईजिली हम इसके नेचर को फाइंड कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो then please मेरी वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching.